मराटा में मराटा रिजर्वेशन को लेकर जो आंदोलन शुरू है उसे मनोज जारांगे पाटिल ने रिजर्वेशन मंजूर किये जाने के बाद भी जारी रखा है मनोज जारंगे पाटिल का मुतालबा है कि मराटो को तक्रीबन रिजर्वेशन दिया जाए और ऐसे में सरकार ने 10 फीसद रिजर्वेशन उन्हें दिया है पहले जो है सरकार ने 16 फीसद रिजर्वेशन दिया था मनोज जारांगे पाटिल के आंदोलन को देखते हुए सरकार ने जो है जालना में 144 और कर्फ्यू नाफिस कर दिया है बता दिया आपको के जालना में जो है दुकाने बंद कर दी गई है और तमाम जो है ऐसी चीजे जो है आम सरगर्मिया जो है पूरी तरह से मुतासिर है इस वज़े से आंदोलन के सबब महराश्टा भर में 50 से 60 जगों पर जो है सड़क रोको आंदोलन किया गया और उसके मनोज जारांगे पाटिल का डिमांड है उसके बाद महराश्टा भर में आंदोलन शुरू हो गया है मनोज जारांगे पाटिल भोकरताल पर है और उनके हालत मुसलसल बिगड़ती जा रही है इसकी वज़े से महराटा विरादरी भी ना सिर्फ यह के मुश्टाइल हो चुक जो एमर्जंसी खिदमात है उसको जारी रखा गया है बाकी जोगों पर जो है कर्फ्यू लगा दिया गया है मनोज जारांगे पाटिल ने बंबई आने का एलान किया था और ये कहा था कि वजीर दाखला और नायब वजीर आला देवेन फणनवीस के बंगले सागर पर जो ह ही पूलिस अलट हो गई मारश्टा भर में सेकुरिटी अलट पर है और मनोज जारांगे पाटिल के मुंबई आने पर पाबंदी आयत कर दी गई है मुंबई दाखले के वजे से जो है 144 लगाया गया है और बता दे आपको कि मनोज जारांगे पाटिल बजीद है कि वो पाटा बिरादिरी को दिया गया है उस पर भी मनोज जारांगे पाटिल ने सवाल उठाए है और यह कहा है कि यह जो रिजर्वेशन दिया गया है यह सिर्फ दिखावा है और रिजर्वेशन पर जो है अमल दरामत नहीं होगा क्योंकि जो है रिजर्वेशन अलैदा रिजर गया और OBC कोटा उससे मतासिर होता है तो उसके खिलाफ है बता दिया आपको कि असेंबली में रिजर्वेशन तो मनजूर कर लिया गया है सिंधे सरकार नहीं है काम्याबी तो हासिल कर ली है लेकिन रिजर्वेशन पर अमल दरामत करना जो है सरकार के लिए भी मुश्किल है क जब तक reservation नहीं मिलता उस वक्त तक वो अपना एतिजाज जारी रखेंगे 10% reservation दिया गया है इससे कवल पुरानी सरकार ने 16% reservation दिया था जिस पर सुप्रीम कोट ने रोक लगा दिया इसके बाद कमेटी की report जो है कि जब तक reservation नहीं मुकमल मिलता है जब तक एतिजाज जारी रहेगा जहां के इंसाफ की खास report